तो बस है, बस हमको यही लग रहा है कि बेटी बिहार के लिए अच्छा काम करे, क्योंकि हमारा स्टेट है और हमारा जगह है, तो कोई काम करना है तो बिहार के लिए क्यों काम नहीं करना है।
बहुत लंबी जर्नी है, हर दूसरे तीसरे दिन मन नहीं करता वही किताबें उठाने का, मन करता है कुछ नया करें। वही पॉलिटी की लक्ष्मीकांत बहुत दिनों से देख रहे हैं। इनफैक्ट मुझसे इंटरव्यू में पूछा गया था कि आपकी हॉबी क्या है, तो मैंने बोला था डूडल आर्ट बनाना। तो उन्होंने बोला ये क्या होता है, तो मैंने बोला जब भी रैंडम थॉट्स आते हैं ना तो मैं उनको स्केच कर देती हूँ एक पेपर में। तो उसी से जुड़ा उन्होंने मुझसे एक और सवाल भी पूछा था, तो आपके दिमाग में क्या आ रहा था, आप इनका डूडल क्या बनाती? तो मैंने बोला था उनको लैंड बॉर्डर के एग्रीमेंट्स, पॉलिटी की किताब और क्वेश्चन मार्क।
हमारे साथ हैं बीपीएससी की टेंथ Topper mimansa जी और उनके मम्मी पापा। हम उनसे बात करते हैं उनकी इस सफलता पे। तो आपका स्वागत है Bihar Tak में मीमांसा जी, और बधाई आपको कि आपने टेंथ रैंक प्राप्त किया। तो मतलब ये सफ़र कैसा रहा पढ़ाई और रिजल्ट के बीच का?
थैंक यू. बहुत जल्दी निकल गया ये सफ़र, उतना समय ही नहीं मिला सोचने समझने का। एक एग्ज़ाम ख़त्म होते ही दूसरा आ जाता था। तो मैं खुश हूँ और लकी भी खुद को मानती हूँ कि मैं लगातार एग्ज़ाम्स देते जा रही थी और बहुत ज़्यादा लंबे समय मुझे इंतज़ार नहीं करना पड़ा।
वो तो ठीक है, तो सपोर्ट पेरेंट्स का क्या रहा?
बहुत बहुत ज़्यादा रहा, मतलब इनफैक्ट शुरुआत ही मम्मी के कहने से हुई थी और मम्मी पापा दोनों ही हमेशा सपोर्टिंग पिलर्स की तरह रहते थे। इनफैक्ट मेरी बाकी फैमिली भी दिल्ली में भी जब मैं पढ़ाई करती थी तो नाना नानी के पास रहा करती थी। मुझे पढ़ाई के अलावा और किसी चीज़ के बारे में सोचना नहीं पड़ता था।
फ्रेंड्स और एनवायरनमेंट
बहुत ज़रूरी होते हैं। फ्रेंड्स में भी मैं खुद को खुशकिस्मत मानती हूँ। मेरे स्कूल के दोस्त हैं वो आज तक मेरे साथ हैं। इनफैक्ट अभी भी मेरा इंटरव्यू का कॉल लेटर तक मेरी दोस्त ने निकाल के दिया था मुझे। और बाकी दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी और जेएनयू में भी मेरे लिमिटेड दोस्त रहे हैं, लेकिन सब अच्छे दोस्त रहे हैं।
अच्छा, जिस दिन आपने फॉर्म भरा और जिस दिन आपका रिजल्ट निकला, वो दोनों कैसा लग रहा था दोनों टाइम?
जी। फॉर्म भरते समय बहुत श्योरिटी नहीं था। इनफैक्ट जैसे मैंने बोला कि मम्मी के कहने पे भरा था तो ज़्यादा कुछ उम्मीद भी नहीं थी खुद से, बस भर दिया था। इनफैक्ट लास्ट दिन मैंने फॉर्म भरा था। उसके बाद से एक साल बहुत जल्दी निकले हैं और कल का मंज़र कुछ और ही था। कल सब खुश थे और फिर मुझे लग रहा था कि अच्छा हुआ मैंने मम्मी की बात मान ली।
मतलब मम्मी को आप क्रेडिट देती हैं?
बहुत हद तक, क्योंकि पापा आपको पता है वो गवर्नमेंट जॉब में थे और वो ट्रांसफरेबल जॉब में थे, तो वो तो घर से बाहर ही रहते थे। तो मम्मी मुझे और मेरे भाई को लेकर के यहीं रहा करती थी। पापा हर जगह घूमते रहे, लेकिन मम्मी हमें एक ही जगह लेकर के थी कि हमारी स्कूलिंग अच्छे से हो जाए। तो जब हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग बेस था, उसकी रीज़न पेरेंट्स ही हैं।
आप सक्सेसफुल या प्राउड क्या बोले या दोनों?
<laughs> नहीं, नहीं। <laughs> जो बोलिए भाई, बच्चा मेहनत करता है और बस, और क्या चाहिए पेरेंट्स को, कुछ नहीं चाहिए। बच्चा अच्छा करता है तो पेरेंट्स को तो प्राउड फील होता ही है। बस यही है और क्या, बहुत अच्छा लग रहा है।
चूँकि आप भी दिल्ली में रही, दिल्ली में की, तो बेटी को क्या लगा कि बिहार में कराने के बजाय दिल्ली कराएं तो बेहतर होगा?
जी, जी। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बेस तो हम लोग बेसिक तो यहीं से हैं, पापा वहाँ थे तो वहीं सेटल हो गए, लेकिन बेस तो हम लोग का बिहार का है। भाई बिहार की बेटी आगे जाए तो हम लोग के लिए, सबके लिए प्राउड फील है ना। तो दिल्ली और बिहार में यही अंतर है कि सब बिहार का बच्चा भाई जाना चाहिए। तो बस है, बस हमको यही लग रहा है कि बेटी बिहार के लिए अच्छा काम करे, क्योंकि हमारा स्टेट है और हमारा जगह है, तो कोई काम करना है तो बिहार के लिए क्यों काम नहीं करना है। बस ये रहा कि बेटी यहाँ के लिए भी कुछ काम करे, बस।
आगे भी कोई और परीक्षा देनी है कि बस?
हाँ, यूपीएससी टारगेट तो इसका यूपीएससी था, वो तो <laughs> मेरे कहने पे नहीं होता है कि हमको कभी-कभी बाद में लगता भी था कि हम बेकार बोल दिए क्या इसको, तो इसको लगता था कि मेरा हो जाएगा तो हम फंस जाएंगे, फिर हम आगे का कुछ नहीं कर पाते हैं। लेकिन हम बोले नहीं, कोशिश करना चाहिए, नीचे से लोग ऊपर जाता है बेटा, कोशिश करो। तो अभी रुकना नहीं है और हम लोग का आशीर्वाद है कि ये आगे तक जाए, जो मन में है वो इसको मिले, अभी और आगे जाना है इसको। तो हम लोग का आशीर्वाद है, सब लोग सपोर्ट है, सभी लोग का आशीर्वाद दीजिए जब अभी और बिहार का बच्चा आगे तक जाए, बस।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, उन इनके पिताजी भी हैं तो हम उनसे बात करते हैं कि क्या है, कैसा एक
आ, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत खुश हैं, बहुत अच्छा उपलब्धि हासिल कर रहा है मेरी बेटी ने और मुझे गर्व है अपनी बेटी पर।
आपका सपना जो आपने देखा था अपने लिए।
बिल्कुल, जो छूट गया था हमारा इन्होंने पूरा कर दिया है और आगे और अचीवमेंट अच्छा करेगी। यूपीएससी हम लोग का टारगेट था कि बेटी यूपीएससी दे और देगी भी मोस्ट प्रोबेबली, और ईश्वर करे तो आ, सबका आशीर्वाद रहेगा तो ज़रूर मिलेगा।
क्या आगे आगे भी
आगे भी इस जर्नी को कंटिन्यू रखना है और मैं कोशिश करूँगी कि 24 का अटेम्प्ट मैं अच्छे से दे पाऊँ। बट आगे जो भी हो और अभी जो मेरे पास है उसकी भी मैं कोशिश करूँगी कि जो भी मुझे मिला है मैं उसको अच्छे से पूरा कर सकूँ। मुझे इस जॉब प्रोफाइल के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है अभी, बट वो हमें सिखाया जाएगा और मैं कोशिश करूँगी कि मैं उसमें बेहतर काम कर सकूँ।
अच्छा, चूँकि सक्सेसफुल स्टोरी में कुछ टिप्स लोग जानना चाहेंगे कि क्या करें, कैसे करें ताकि वो भी आपकी तरह जीवन में कुछ कर पाएँ, तो क्या बताएंगे कुछ थोड़े शब्दों में?
वो आप कंसिस्टेंट रहिए, ये मैं शुरुआत से कह रही हूँ कि एक दिन की जर्नी नहीं है, बहुत लंबी जर्नी है। हर दूसरे तीसरे दिन मन नहीं करता वही किताबें उठाने का, मन करता है कुछ नया करें, वही पॉलिटी की लक्ष्मीकांत बहुत दिनों से देख रहे हैं, तो मन किसी का नहीं करता ये बार बार एक ही किताब पढ़ने का। बट छोटे छोटे मिनी टारगेट्स बनाएं, एक दिन में बहुत बड़ा टारगेट बना लेंगे तो वो अचीव नहीं होगा। छोटे छोटे टारगेट्स बनाएं, कंसिस्टेंटली पढ़ें, न्यूज़पेपर पढ़ें, बीच बीच में ब्रेक लें।
हॉबीज़ को परस्यू करें। मुझे पेंटिंग बनाना अच्छा लगता है तो मैं बीच-बीच में पेंटिंग बनाते रहती थी। इनफैक्ट मुझसे इंटरव्यू में पूछा गया था कि आपकी हॉबी क्या है, तो मैंने बोला था डूडल आर्ट बनाना। तो उन्होंने बोला ये क्या होता है, तो मैंने बोला जब भी रैंडम थॉट्स आते हैं ना तो मैं उनको स्केच कर देती हूँ एक पेपर में। तो उसी से जुड़ा उन्होंने मुझसे एक और सवाल भी पूछा था कि एक सर जो उनसे पहले इंटरव्यू ले रहे थे उन्होंने मुझसे बहुत सारे इंटरनेशनल रिलेशंस पे क्वेश्चन पूछे थे, लैंड बॉर्डर्स पे। तो उन्होंने बोला कि जब सर आपसे ये सवाल पूछ रहे थे तो आपके दिमाग में क्या आ रहे थे, आप इनका डूडल क्या बनाती? तो मैंने बोला था उनको लैंड बॉर्डर के एग्रीमेंट्स, पॉलिटी की किताब और क्वेश्चन मार्क। तो इस पे सब हंस भी रहे थे। तो ये अवेयर रहिए और बहुत ज़्यादा लोड मत लीजिए। हम कई बार खुद को इतना प्रेशराइज़ कर लेते हैं जितनी उतनी ज़रूरत भी नहीं होती है। तो धीरे-धीरे पढ़ाई करें।
कितने घंटे पढ़ाई करती थी, क्योंकि लोगों के मन में सबसे पहला सवाल आता है ये।
मैं बहुत ज़्यादा घंटे एक जगह पे नहीं बैठ सकती। मैं तो मेरा रहता था कि दिन में कुछ भी करो, 6 घंटे से 8 घंटे मैक्सिमम होता था, बट मुझे लगता है 6 घंटे से ज़्यादा मैं नहीं पढ़ती थी। भले मेंस के पहले बहुत लंबे समय हो जाते थे, उस समय हम घंटे घंटे गिनने से ज़्यादा आप क्वालिटी स्टडी पे फोकस करिए, वो ज़्यादा quality is more important than quantity.
चलिए एक बार फिर बधाई। तो हमारे साथ थी मीमांसा और उनके मम्मी पापा। एक सफल श्रेणी में आई हैं ये और बीपीएससी की परीक्षा पास कर दसवां स्थान इन्होंने हासिल किया। यह है पूरे बिहार में। राजीव सिद्धार्थ, भागलपुर, बिहार तक।